कि अधियुक में क्लास वन देयर स्टुडेंट आइम यह मैं टीचर नाव डिसकस पेज नंबर 58 आज मारा बुक वर्क है तो हम 58 पेज नंबर को डिसकस करेंगे पहले तो हम डेट में पुट करेंगे मारे डेट है एट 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 टू जीरो टू जीरो डेट मेंशन करने के बाद काउंट एंड कलरड काउंट दे कलर ब्लॉक एंड राइड आंसर मतलब कि आपने आंसर लिखना है कलर ब्लॉक को कलर के नहें काउंट करके जो मारा फर्स क्वेशन है तो मल्टिप्लाइ बाइ नाइन इस एक्वाल टू अब हम टू का टेबल पढ़ेंगे तू नाइस आ एटीन होता है तो हम यहां ट्वंटी लिख देंगे ठीक है नेक्स्ट है हमारा काउंट करना है और आंसर राइट करना है लिखना है यहां तो यहां टैन होते हैं तो सरकल काउंट करेंगे नेक्स्ट जो मारा पेज नंबर है पेज नंबर 59 है तू मल्टिप्लाइब बाइट इस एक्वाल टू अब हम के सरकल का देते हैं 123456789 10 11 12 13 14 15 16 16 तो हम यहां 16 लिख देंगे प्सक्राइब है नेक्स मार क्योस्टन है 2 x 4 is एक्वाल टू हम लिख देंगे आप इस तरह भी लिख सकते हैं तो वन तू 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 तरह 4 तो तू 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 तपर 2 था सेक्स तू फोर द अट फू एट मैट मेट्वी तो हम यहां फ़र लिख देंगे हमारा जी नाइन हो गया है जी इसमें हम मैल टीप्लीकेशन करो यह सब्सक्राइब जैसे 2 multiply by 1 अब 1 का टेबल 2 तक पढ़ेंगे 2 का टेबल 1 तक पढ़ें 2 तो हम यहां 2 mention कर देंगे 2 लिख देंगे यह हमारा answer होगा 7 multiply by 2 आप 7 का टेबल आप पढ़ सकते हैं 7172014 तो हम आप यहां 14 भी लिख सकते हैं तो आप यहां 14 लिख सकते हैं नेक्स्ट है 2 multiply by 2 अगर हम 2 का टेबल 2 तक पढ़ें तो मैं पास क्या आता है तो हम यहां 4 में नेक्स्ट क्वेश्चन है जैसे कि आप देख रहे हैं 8 multiply by 6 अगर हम 6 का टेबल 8 तक पढ़ेंगे तो 8600 यह 68048 यह 86048 तो जो भी मैं आपके पास आंसर जो भी टेबल मर्जी पढ़ेंगे तो हमारे पास आंसर 48 ही आएगा अब है 3 multiply by 2 अब हम 2 का टेबल 3 तक पढ़ें या 3 का टेबल 2 तक पढ़ें तो हमारे पास 6 ही आएगा तो हम यहां 8 मैंशन कर देंगे तो हम यहां 8 मैंशन कर देंगे अब है 10 क्वेशन नंबर हमारा है 8 10 multiply by 2 अगर हम टू का टेबल 0 तक पढ़ेंगे तो 2 0 0 ही आता है 2 1 0 2 तो यह हमारा कोश्चन इस त्रीके से डान होगा हम पहले टू का टेबल 0 की तरफ पढ़ेंगे 2 0 2 का टेबल 0 की तरफ पढ़ेंगे तो 2 0 0 आ जाएगा 2 1 0 2 2 2 आ जाएगा इस विके से भी आप पढ़ सकते हैं आप 2 का टेबल 10 तक भी पढ़ सकते हैं एट्स यूर च्वाइस च्वाइस आज आगे 5 multiply by 2 तो अब हम टू का टेबल पढ़ेंगे तो 1 0 2 2 2 2 2 2 3 6 2 4 0 8 2 5 10 तो हमारे पास 10 आजाएगा नेक्स क्वोस्चेन नंबर हमारे पास है 10 क्वेस्चन नबर 10 जो है हमारे पास वो है 6 multiply by 2 अब हम 2 कर टेबल 6 तक पढ़ेंगे 2, 5, 2, 1, 2, 2, 2, 4, 3, 6, 2, 4, 8, 2, 5, 10 तो 6, 2, 6, 0, 12 तो हम यहां 12 लिख सकते हैं तो हमारा यह question number sorry page number 60 complete हो गया है तो हमारा work यही तक था so student stay home stay safe Allah आफिस